सीपरी पुल निर्माण के चलते 1 नवंबर से 16 नवंबर तक झांसी के चित्रा चौराहे से सीपरी बाजार का मार्ग बंद किए जाने का निर्णय लिया गया है। लेकिन त्योहार के समय रास्ता बंद होने से सीपरी बाजार के व्यापारियों को चिंता सताने लगी है।
कोरोना ने लगभग हर किसी को प्रभावित किया था। करीब आठ माह बाद अब धीरे धीरे जीवन की गाड़ी पटरी पर आ रही है। व्यापारियों को उम्मीद थी कि इस दीपावली में शायद वह आर्थिक स्थिति से पार पा पाए, लेकिन सीपरी बाजार के व्यापारियों को राहत मिलती नहीं दिख रही है, क्योंकि वैसे भी छह साल से कछुए की गति से चल रहा ओवरब्रिज के निर्माण कार्य ने सीपरी क्षेत्र के व्यापार को चौपट करके रख दिया था। इसके बाद अब फिर से शुरू हो रहा है रेलवे पुल के ऊपर निर्माण कार्य, जिसको लेकर एहतियात के तौर पर सीपरी चित्रा मार्ग बंद करने का निर्णय लिया गया है, जिससे अब व्यापारियों की त्योहार के समय दिक्कतें बढ़ सकती हैं। इसी बात को लेकर सीपरी बाजार व्यापार मंडल महासमिति की ओर से जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया गया है। व्यापारियों का कहना है कि सीपरी बाजार झांसी नगर के अति महत्वपूर्ण बाजारों में से एक है। लगभग छह साल से सीपरी बाजार का ओवरब्रिज बनाने का कार्य चल रहा है, जिसमें सीपरी बाजार के व्यापारी काफी प्रभावित हुए हैं। अब जब व्यापारियों के लिए सबसे खास त्योहार में रास्ता बंद करने से ग्राहक यहां फिर से नहीं आ पाएंगे। व्यापारियों की मांग है कि पुल निर्माण कार्य में दीपावली तक रास्ता बंद ना किया जाए।
देखिए, आज हम लोग जिलाधिकारी जी के ऑफिस में आए हुए हैं। हम लोगों का ये कहना है कि दीपावली पर्व आ रहा है, सीपरी का पुल जो हमारा लंबे समय से निलंबित है, निर्माणाधीन है, लगभग छः साल से ज़्यादा हो गए हैं और उसके लिए व्यापारियों ने तमाम आंदोलन किए हैं कि जल्दी से जल्दी हमारे सीपरी पुल का निर्माण हो। लेकिन अब सीपरी पुल ने अपनी गति पकड़ ली है। जिलाधिकारी जी के प्रयास पे, माननीय सांसद जी के प्रयास में अब पुल गति पकड़ गया है और अंतिम चरणों में काम चल रहा है। लेकिन अब समस्या ये आ गई है कि चूंकि पुल का निर्माण कार्य अंतिम चरणों में है, गति पकड़ गया है, तो रास्ता बंद कर दिया गया है। हम व्यापारियों का और सीपरी बाजार के व्यापारियों का ये कहना है कि दीपावली के मात्र चौदह पंद्रह दिन रह गए हैं। हमारा साल भर का त्यौहार जो है वो व्यापारियों का सिर्फ दीपावली होता है। तो इस दीपावली में अगर वो रास्ता बंद कर देंगे तो हमारे ग्राहक नहीं आएंगे, तो हमारी दुकानदारी साल भर के लिए बेकार हो जाएगी, हमारे व्यापारी भुखमरी के कगार पे आ जाएंगे। हमने जिलाधिकारी जी से मांग की है कि काम वो हो कि व्यापारियों को नुकसान भी ना हो और पुल का निर्माण भी चले। हमने उनसे आग्रह किया है या तो पुल का निर्माण रोक कर दीपावली बात किया जाए, अन्यथा पुल का निर्माण रात के किया जाए और दिन में व्यापारियों और आने जाने के लिए रास्ता खोल दिया जाए, जिससे कि हमारा व्यापार भी चल सके और पुल का निर्माण भी हो सके।
झांसी से Rahul Upadhyay के साथ Ravi Parihar की रिपोर्ट।